Mathematics for class six NCERT syllabus chapter one knowing our numbers. इस चैप्टर को हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, और ये वीडियो उन सारे विद्यार्थियों के लिए बड़ा ही लाभदायक होगा जो CLASS6 में हैं अभी और NCERT का सिलेबस पढ़ रहे हैं, या फिर उन लोगों के लिए जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं जैसे बैंक पीओ एट्सेट्रा, और जल्दी से अपने फंडामेंटल्स को ब्रश अप करना चाहते हैं right before going to the exam. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पहली टॉपिक हम देखने वाले हैं वो है कंपेयरिंग द नंबर्स। आपको जो सवाल आएंगे वो कुछ इस तरह के होंगे कि आपसे पूछा जाएगा which is the greatest number of the given numbers. हमारे पास यहाँ चार नंबर दिए हुए हैं और पूछा जा रहा है कि इसमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, या नहीं तो आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है। हालांकि इन सवालों को आप बहुत ही इंट्यूटिवली आप देखेंगे एंड you know कि कौन सा बड़ा नंबर है कौन सा छोटा नंबर है, आप इजीली उस नंबर को पहचान सकते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको प्रोसेस दिखाने वाला हूँ how do we arrive at such a conclusion कि कौन सा नंबर सबसे बड़ा है या कौन सा नंबर सबसे छोटा है। यहाँ पे प्रोसेस समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ जो आप देखोगे जब भी ऐसा कोई सवाल आता है कि नंबर ऑफ डिजिट्स, डिजिट्स कितनी संख्या है टोटल, वो देखना पड़ेगा। सो नंबर ऑफ डिजिट्स आपको देखना पड़ता है। एंड अगर हमारे पास जो चार एग्जांपल्स दिए हुए हैं, ये एग्जांपल मैंने बुक से ही उठाया है रैंडमली। अगर इस एग्जांपल में देखा जाए तो चारों नंबर्स में चार डिजिट्स हैं, राइट। दूसरे वाले में फोर एट नाइन टू है, four three seven zero, so on and so forth, ठीक है। तो चारों के पास चार डिजिट्स हैं, राइट। तो जब आप सबसे बड़ा नंबर पहचानने की कोशिश कर रहे हैं, आप अगर total number of digits in the number is different, तो आप सबसे ज़्यादा काउंट वाले नंबर पे जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ डिजिट्स हैं आप उसको सबसे बड़ा बोलोगे, और जिसमें सबसे कम नंबर ऑफ डिजिट्स हैं उसको आप सबसे छोटा बोलोगे, राइट। बट हमारे पास जो एग्जांपल है उसमें सभी में चार डिजिट है, तो ये पहला चेक जो है ये हमें कोई रिजल्ट नहीं दे रहा है। तो अब हम दूसरे चेक पे जाएंगे। दूसरा चेक क्या है? दूसरा चेक है हम PLACEVALUE पे देखेंगे कि कौन सा PLACEVALUE सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। और PLACEVALUE का concept just to touch upon आपने पहले भी कवर किया होगा, मैं बेसिक्स के लिए एक बार फिर से यहाँ पे भी कवर कर देता हूँ। किसी भी नंबर को, किसी भी संख्या को हम राइट टू लेफ्ट देखते हैं। अगर मैं ये आखिरी एग्जांपल जो है फोर थ्री फाइव टू इसे पकड़ता हूँ, तो इस संख्या को मैं राइट टू लेफ्ट देखूँगा, जिसमें कि I will start with two five three and four, right. किसी भी संख्या को, कोई भी संख्या लोगे आप तो आप उसको राइट टू लेफ्ट देखोगे और उसके हर एक नंबर का अपना एक PLACEVALUE है, और वो क्या है PLACEVALUE मैं भी आपको एक्सप्लेन करता हूँ।
पहला जो संख्या होती है, पहली संख्या जो होगी उसकी जो जगह होती है उसको वंस कहा जाता है। जो दूसरी संख्या होती है उसके वैल्यू को, उसके जगह को टेंस कहा जाता है। जो तीसरी संख्या होती है उसके जगह को हंड्रेड्स कहा जाता है। क्यों? क्योंकि hundred, one double zero is hundred, right? तो उसमें तीन संख्याएं होती हैं, तो तीसरी जो संख्या होती है वो हंड्रेड होता है। वैसे ही थाउजेंड में चार होते हैं, क्योंकि वन के बाद तीन ज़ीरो होते हैं, तो टोटल चार डिजिट होते हैं, वन और तीन ज़ीरो, राइट? तो थाउजेंड जो होती है ये चौथी जगह होगी। पांचवी जगह क्या होगी? टेन थाउजेंड, फिर लाख, राइट? और इस वीडियो में और इस पूरे कोर्स के दौरान अब हमें जब भी PLACEVALUE की हम बात करेंगे, हमें जब भी PLACEVALUE डिस्कस करना होगा, मैं एब्रीविएशंस यूज़ करूँगा। वंस को मैं ओ से रिप्रेजेंट करूँगा, टेंस को मैं टी से रिप्रेजेंट करूँगा, हंड्रेड को मैं एच से रिप्रेजेंट करूँगा, थाउजेंड को मैं टी एच से रिप्रेजेंट करूँगा, टेन थाउजेंड को मैं टी टी एच से रिप्रेजेंट करूँगा, एंड लाख को मैं एल से रिप्रेजेंट करूँगा। टेन लाख टी एल हो जाएगा, करोड़ सी आर हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी जैसी संख्या आएगी हम उसे यूज़ करते रहेंगे, मैं आपको बताता जाऊँगा। तो अब देखते हैं कि <clears throat> सबसे बड़ी जो PLACEVALUE है वो क्या है इन सारी संख्याओं के लिए। हम क्या जानते हैं, ये सारे के सारे संख्याएं जो हैं वो चार डिजिट के हैं। तो चार डिजिट कौन सा PLACEVALUE है अपना? वंस अपना वन है, टेंस अपना टू है, हंड्रेड अपना थ्री है और थाउजेंड अपना फोर है। तो सभी के पास थाउजेंड्स की PLACEVALUE पे संख्याएं हैं। तो हम देखेंगे कि कौन सी संख्या सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रही है, वो उतना बड़ा थाउजेंड हो जाएगा, राइट। तो हम पहले देखेंगे थाउजेंड्स प्लेस पे ये जो चार नंबर्स हमें दिए गए हैं इनकी क्या स्टेटस है। तो हमें क्या पता चलता है, सबके पास फोर थाउजेंड्स हैं। अगर आप पहला एग्जाम्पल लें तो इसमें चार हज़ार है, दूसरे एग्जाम्पल में भी चार हज़ार है, तीसरे में भी चार हज़ार है और चौथे में भी चार हज़ार है। तो क्लियरली थाउजेंड्स प्लेस पे, PLACEVALUE पे चेक करने पे हमें अपना आंसर नहीं मिला कि कौन सा सबसे बड़ा नंबर है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारा थाउजेंड का चेक कंप्लीट हो गया, अब हम हंड्रेड के चेक पे जाएंगे। हंड्रेड का चेक क्या दिखाएगा हमें? हंड्रेड का चेक हमें दिखाता है कि पहले वाले नंबर में पाँच हंड्रेड हैं, दूसरे वाले नंबर में आठ हंड्रेड हैं, तीसरे वाले नंबर में तीन हंड्रेड है और चौथे वाले नंबर में भी तीन हंड्रेड है। तो वेरी क्लियरली हमारा जो सेकंड एग्जाम्पल है, सेकंड नंबर है फोर एट नाइन टू, इसमें सबसे ज़्यादा हंड्रेड्स हैं after having equal number of thousands. तो क्लियरली ये हमारा सबसे बिगेस्ट नंबर है। बड़ा ही साधारण और बड़ा ही आसान है इसे सॉल्व करना। तो हमारा बिगेस्ट नंबर क्या है?
तो ये हमारा आंसर है। मान लीजिए इसी सवाल में अगर आपसे पूछा जाए सबसे छोटा नंबर कौन सा है, राइट, तो सबसे SMALLESTNUMBER कौन सा है, उसे कैसे करोगे आप? सबसे SMALLESTNUMBER के लिए भी हम वही लॉजिक अपनाएंगे जैसे बड़े नंबर के लिए हम सबसे ज़्यादा बार थाउजेंड्स देख रहे थे, छोटे नंबर के लिए हम सबसे कम बार थाउजेंड्स देखेंगे या सबसे कम बार एक PLACEVALUE का रिपीटिशन देखेंगे, या बोलिए सबसे कम बार हम सबसे बड़े PLACEVALUE का रिपीटिशन देखेंगे कि कहाँ पे सबसे बड़ा PLACEVALUE सबसे कम बार रिपीट हो रहा है। क्लियरली हमारे पास जो एग्जाम्पल है <clears throat> उसमें चारों नंबर्स में, अ, थाउजेंड्स PLACEVALUE चार बार रिपीट हो रहा है, all of them are starting with four। तो ये हमारा जो चेक है वो क्लियर हो गया, ये चेक हमारा क्लियर हो गया। अ, फिर हम हंड्रेड्स पे देखेंगे कौन से नंबर में सबसे कम बार हंड्रेड रिपीट हो रहा है। तो पहले वाली संख्या में पाँच बार हंड्रेड रिपीट हो रहा है, दूसरी वाली संख्या में आठ बार हो रहा है, तीसरी वाली संख्या में तीन बार हो रहा है और चौथी वाली संख्या में तीन बार हो रहा है। तो क्लियरली हमें चार में से दो ऐसे नंबर्स मिल गए जिनमें सबसे कम बार हंड्रेड रिपीट हो रहा है, तीन और तीन बार, वो है हमारे आखिरी दो नंबर, ठीक है, four three seven zero and four three five two. तो हमारी ये चेक भी पूरी होगी। इस चेक से हमने क्या किया, हमने पहले वाले जो दो नंबर है उन दोनों को हमने इस SMALLEST के कंपटीशन से निकाल दिया। अब जो नंबर SMALLEST होगा वो आखिरी दो नंबर में से फोर थ्री सेवन जीरो और फोर थ्री फाइव टू में से कोई एक नंबर SMALLEST होगा। ऑलराइट, तो अब हमने हंड्रेड्स का चेक पूरा कर लिया। अब क्या करेंगे, अब हमें टेंस के चेक पे जाना पड़ेगा, राइट। हमें टेंस के चेक पे देखना पड़ेगा कौन सी संख्या में टेन सबसे कम बार रिपीट हो रहा है, क्योंकि थाउजेंड्स और हंड्रेड्स के प्लेस पे दोनों संख्याएं बराबर हैं, दोनों फोर और थ्री हैं। तो अब हमें टेंस के जगह पे जाना पड़ेगा। सो बाएं से जो पहला नंबर है फोर थ्री सेवन जीरो, उसमें टेंस के प्लेस पे सेवन टाइम्स और आखिरी जो संख्या उसमें टेंस के प्लेस पे पाँच बार, clearly five is less than seven. तो हम बड़ी आसानी से कह सकते हैं कि जो हमारा आखिरी नंबर है उसमें जब हमने टेंस का चेक किया तो थाउजेंड हंड्रेड दोनों बराबर थे, बट टेंस में it was smaller than the previous number four three seven zero. तो क्लियरली हमारा जो सबसे छोटा नंबर है वो फोर थ्री फाइव टू है। तो हमारा जवाब क्या होगा, तो ये हमारा जवाब है। और, अ, ये बड़ा ही साधारण तरीका है और ये प्रोसेस है। आपको कभी कोई दो नंबर को कंपेयर करके अगर पूछा जाता है एग्जाम में कि कौन सा सबसे छोटा नंबर है या सबसे बड़ा नंबर है, आप अगर ये स्टेप्स लिखते हो तो आपको पाँच में से पाँच नंबर बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। चलिए अब हम अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। सो, जो अगली टॉपिक है वो है how many numbers can you create. आपको तीन या चार डिजिट्स मिल जाएंगे और आपको कहा जाएगा कि नंबर्स बनाइए without repeating any of the numbers, any of the digits which are given to you. जैसे इस केस में हमें टू एट सेवन फोर मिला हुआ है और हमें बोला जा रहा है कि अलग अलग नंबर बताइए इन चारों संख्याओं को यूज़ करके। तो बड़ा ही साधारण सा सवाल है, आप इसको अलग अलग कभी दो से स्टार्ट करके, कभी आठ से स्टार्ट करके, कभी सात से स्टार्ट करके आप बड़ी आसानी से अलग अलग नंबर बना सकते हैं। इसमें अब एक ट्विस्ट डाला जाता है, आपसे कहा जाता है कि इन चार संख्याओं को यूज़ करके आप कौन सा सबसे बड़ा या सबसे छोटा नंबर बना सकते हैं, राइट। तो हमने जो अभी इसके पहले वाले टॉपिक में जो कॉन्सेप्ट सीखा PLACEVALUE का, हमने क्या सीखा, बड़ी संख्या के लिए आपको इंश्योर करना पड़ता है कि आपका एक जो PLACEVALUE है वो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो। तो अगर यहाँ पे चार संख्या है तो वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, हमारे पास थाउजेंड तक की संख्या है। हमें क्या कोशिश करनी है, हमें कोशिश करनी है कि हमारा जो थाउजेंड है वो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो। उसके जो अवेलेबल नंबर है, क्योंकि आप रिपीट नहीं कर सकते नंबर को, आठ बार थाउजेंड आ गया तो बाकी जो संख्या है दो सात और चार, उसमें से आपको वो संख्या पिक करनी है जिससे आपको सबसे ज़्यादा बार हंड्रेड मिले, वो सात होगा। फिर आपको सबसे ज़्यादा बार टेंस को रिपीट करना है तो वो चार होगा, और सबसे ज़्यादा बार बचा हुआ एक ही संख्या है वन टू, तो आप उसको वंस के प्लेस पे डाल देंगे, राइट। तो आपकी जो सबसे बड़ी संख्या होगी, आप कोशिश करोगे thousand, hundred, tens and ones सबसे ज़्यादा रिपीट हो, तो बिगेस्ट नंबर के लिए eight seven four two, right, ये आपका बिगेस्ट नंबर होगा, राइट। वैसे ही अगर SMALLEST करना हो तो इसका ठीक उल्टा, आपको कोशिश करना है कि सबसे बड़ी PLACEVALUE जो है सबसे कम बार रिपीट हो, on and so on and so forth. तो आपको बेसिकली थाउजेंड्स के जगह पे टू लिखना है, हंड्रेड के जगह पे फोर लिखना है, और टेंस के जगह पे सेवन लिखना है, और थाउजेंड वंस के जगह पे एट लिखना है। ये बिल्कुल ऑपोजिट है और ये SMALLESTNUMBER आपको दे देगा, राइट। इसको सॉल्व करने का एक बड़ा ही आसान तरीका है और एक कॉन्सेप्ट है जो कि मैं आपको अब बताने वाला हूँ। <clears throat> हम जब भी नंबर लिखते हैं, हम कैसे नंबर्स लिखते हैं? आप नंबर्स को लिखते हो ज़ीरो, वन टू नाइन अगर आपको लिखना हो, सिंगल डिजिट हमारी जो संख्या है वन टू तो हमें हमेशा अपने नंबर्स को ऐसे लिखते हैं 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, राइट, 1 2 9 या 0 2 9। अ, इसको हम क्या देख रहे हैं, ये संख्याएँ जो हैं वो बाएँ से दाएँ बढ़ रही है, 0 से स्टार्ट हो रही है और ये बढ़ते जा रही है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम ASCENDINGORDER बोलते हैं, राइट। ASCENDINGORDER जो है वो हमेशा बाएँ से दाएँ बढ़ती है या स्टार्ट से एंड की तरफ वैल्यू जो है वो बढ़ता जाता है। 0 से 1 बढ़ा है, 1 से 2 बढ़ा है, 2 से 3 बढ़ा है। और इसी को अगर हम रिवर्स कर दें, इसी को हम रिवर्स कर दें तो ये बन जाता है DESCENDINGORDER, जो कि बड़ा से छोटा होता है। ठीक है, मैं इसे कुछ इस तरीके से याद रखता हूँ। ASCENDINGORDER जो है वो ए से स्टार्ट होता है ASCENDING, और ए जो है पहला अक्षर है आपके इंग्लिश अल्फ़ाबेट का, ए बी सी, मतलब जो भी नंबर आती है उसके बाद आती है। तो मैं ये ऐसे याद रखता हूँ कि ए जो है पहला अक्षर है तो सबसे छोटा अक्षर है, और उसके बाद की संख्याएँ अक्षर जो हैं वो उससे बड़े हैं। तो नंबर में भी जहाँ पे भी ASCENDINGORDER में करना होगा, जो पहली संख्या होगी सबसे छोटी होगी, उसके बाद की सारी संख्याएँ बड़ी होंगी। और DESCENDING को मैं इसके ठीक उल्टे की तरह याद रखता हूँ। तो मैं ऐसे कोरिलेशन बना के रखता हूँ, आप अपना एक तरीका निकाल सकते हैं, ये मेरा तरीका है याद करने का। ठीक है, अब इसका रिलेशन क्या है, आप किसी भी संख्या को, जैसे कि हमें यहाँ पे 8, अ, 2, 8, 7 और 4 ये चार संख्या मिली थी, 2, 8, 7 एंड 4, राइट। अगर अब हमें बोला जाता है कि आप इन चार डिजिट्स को यूज़ करके सबसे बड़ी संख्या बनाइए, तो आप इन सबको बड़े के लिए, तो आप इनको सबसे बड़ी संख्या के लिए DESCENDINGORDER में अरेंज कर दीजिए, मतलब बड़े से छोटा, and automatically the number that you will get will be the biggest number possible with the given digits. तो कैसे करेंगे, बड़ी DESCENDINGORDER क्या है, बड़े से छोटा, राइट। तो 8 सबसे बड़ा संख्या है, फिर 7, फिर 4 और फिर, फिर 2। ये आपका बिगेस्ट पॉसिबल नंबर है इन डिजिट्स को लेके, इससे बड़ा नंबर आप नहीं बना सकते हैं। सिमिलरली अगर आपको SMALLESTNUMBER निकालना हो तो आपको ASCENDINGORDER में डालना है, मतलब छोटे से बड़ा। तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है, 2, फिर 4, फिर 7 और 8। आप इन चार संख्याओं को लेके इस वैल्यू से कम वैल्यू का नंबर नहीं बना सकते हो, 2 4 7 8 से छोटा नंबर आप नहीं बना सकते हो। तो ये एक रिलेशन है ASCENDING और DESCENDINGORDER का, सबसे बड़ा और सबसे छोटा संख्या नंबर बनाने में। आप इस कॉन्सेप्ट को अगर, आ, समझ लेते हो अच्छे से और कुछ थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हो तो ये आपको हमेशा के लिए आ जाएगा, पूरी ज़िंदगी के लिए, आपको फिर देखना नहीं पड़ेगा इस चीज़ को, और आप ऐसे किसी सवाल को बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आ, चलिए देखते हैं अगला टॉपिक। तो जो अगली टॉपिक हम देखने वाले हैं वो इंट्रोड्यूसिंग 10,000। इसका नाम ऐसा क्यों है?
ये बेसिकली आपको ज़ीरो वाले नंबर्स को इंट्रोड्यूस करने का आइडिया है। ये सिर्फ 10,000 तक ही लिमिटेड नहीं है, it can be applied. The concept that we are going to learn here, आप उसको बड़ी आसानी से 10, 100, 1000, 10,000, लाख, आप इजीली उन सारे नंबर्स पे अप्लाई कर सकते हैं। ये बेसिकली इन लोगों ने कैची एक हेडिंग दे रखा है इस टॉपिक को। तो मान लीजिए अगर आपको पूछा जाता है कि आपको अपने मर्ज़ी से संख्याओं को चूज़ करने की अनुमति है और आप हमें सबसे बड़ी दो डिजिट की संख्या बना के दीजिए। आपके पास दो डिजिट्स हैं, सो आपके पास अगर दो PLACEVALUES हैं और आपको कहा जाता है आप अपने हिसाब से संख्या चूज़ कीजिए और सबसे बड़ी दो डिजिट की संख्या बना के दीजिए। सबसे बड़ी दो डिजिट की संख्या क्या हो सकती है बताइए। बड़ा ही आसान सा जवाब है इस सवाल का। सबसे पहले तो आप अपना ASCENDINGORDER में नंबर्स अरेंज कीजिए। पहले दस नंबर जो है आपके वो है zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight और नाइन, राइट। अब इसमें से अगर आपको कहा जाता है आप किसी नंबर को रिपीट भी कर सकते हैं, अगर आप रिपीट नहीं कर सकते हैं तो अलग केस बनता है, अगर रिपीट कर सकते हैं तो अलग केस बनता है। आप इनमें से किसी भी संख्याओं को रिपीट करके भी सबसे बड़ी संख्या कौन सी दो डिजिट की संख्या बना सकते हैं? क्या होगा जवाब? आपको वंस को सबसे ज़्यादा बार रिपीट करना है और टेंस को भी सबसे ज़्यादा बार रिपीट करना है। इन सारी सिंगल डिजिट संख्याओं में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? नाइन। तो आप बेसिकली नाइन और नाइन डाल दोगे, आप इससे बड़ी दो डिजिट की संख्या नहीं बना सकते। इससे अगर आप एक और जोड़ोगे तो ये हंड्रेड हो जाएगा और ये तीन डिजिट की संख्या बन जाएगी, वंस, टेंस और हंड्रेड, राइट। तो ये एक कॉन्सेप्ट है जो हमें समझना है। मान लीजिए अगर अनुमति नहीं होती कि आप एक संख्या को रिपीट नहीं कर सकते हैं, तो फिर पहली जो टेंस के जगह पे हम नाइन डालते हैं और वंस के जगह पे हम एट डालते हैं, जैसे कि नंबर की अवेलेबिलिटी होती है उस हिसाब से, तो नाइन्टी एट होता। लेकिन यहाँ पे आपको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप किसी एक संख्या को रिपीट, किसी एक डिजिट को रिपीट कर सकते हो। सबसे बड़ी संख्या जो आप बना सकते हैं वो है नाइन्टी नाइन, और उसमें अगर आप एक भी ऐड करते हो, एक यूनिट भी ऐड करते हो, तो वो तीन डिजिट की संख्या बन जाती है। अब मुझे बताइए तीन डिजिट की सबसे छोटी संख्या क्या है? जी आप सही समझ रहे हैं, तीन डिजिट की सबसे छोटी संख्या तीन डिजिट की जो पहली संख्या है वो है, वो है क्या? हंड्रेड। तो हंड्रेड आपकी सबसे छोटी तीन डिजिट की संख्या है। तो इसमें लॉजिक क्या है? बेसिकली तो इसमें लॉजिक ये है कि biggest 2 digit number plus 1 is SMALLEST 3 digit number. आप इस लॉजिक को आप कितनी भी बड़ी संख्या पे आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो अगर बिगेस्ट 3 डिजिट नंबर क्या होगी, बिगेस्ट 3 डिजिट नंबर 9, 9 और 9, और SMALLEST 4 डिजिट नंबर कौन सा, 9 9 9, बिगेस्ट 3 डिजिट नंबर प्लस 1, तो 1 2 3, तो SMALLEST 4 डिजिट नंबर जो है वो आपकी 1000 है, ठीक है। आप, अ, इस लॉजिक को 4 5 9 10 कितने भी नंबर पे बड़ी आसानी से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि biggest, biggest n digit number is equal to smallest n plus 1 digit number, right. बड़ा सिंपल है, n can be 4, राइट। तो आप 4 बार 9 लिखोगे और प्लस 1 इज इक्वल टू एक के बाद 4 बार 0 which is 5 digit number, right. तो इस चीज़ को आप हमेशा याद रखिए, ये बड़ा सिंपल सा लॉजिक है जो आपको बार-बार काम आएगा। आपके कंपटीशन में ऐसे बहुत सारे सवाल आएंगे, आपसे पूछा जाएगा कि बिगेस्ट 5 डिजिट नंबर कौन सा है। बड़ा साधारण है, आप 5 बार 9 को रिपीट कर दीजिए, ये आपका बिगेस्ट 5 डिजिट नंबर है। <clears throat> फिर कोई पूछता है कि, अ, SMALLEST 5 डिजिट नंबर कौन सा है, तो बड़ा सी-, साधारण सा सवाल है, आप 4 बार 5 डिजिट SMALLEST बोला है तो आप 5 डिजिट SMALLEST, आप 4 डिजिट बिगेस्ट ले लीजिए विच इज़ 4 नाइन्स प्लस 1, अगर आपको कभी भी डाउट हो, और ये आपका जवाब आ गया, राइट। यानी तो आप हमेशा याद रखिए कि जब भी, भी बिगेस्ट पूछा जाता है तो आपको 9 को रिपीट करना है, और जब भी SMALLEST पूछा जाता है तो 1 और उसका 0 लगाते जाने जितनी संख्या भी हो, और वो आपके, अ, बिगेस्ट और SMALLEST नंबर आपको मिल जाएगा। चलिए अब अगला टॉपिक देखते हैं। तो जो अगली टॉपिक हम देखने वाले हैं वो है रिविजिटिंग PLACEVALUES। तो अभी हमने देखा था हमारे PLACEVALUE क्या थे, ones, tens, hundred, thousands, 10,000, lakh, ten lakh, sorry 10 lakh, crore, so on and so forth, right. तो इसमें हम कवर करने वाले हैं कि किसी भी नंबर को अगर हम ब्रेकअप करेंगे, अगर हम किसी भी नंबर को तोड़ते हैं तो किस हिसाब से तोड़ेंगे, how do we represent it in terms of PLACEVALUE। हम PLACEVALUE के हिसाब से किसी भी नंबर को कैसे दिखाएं। तो एक एग्जांपल उठाते हैं, let us take example of 78। अगर इस नंबर को हमें PLACEVALUE के हिसाब से ब्रेकअप करके दिखाना है तो कैसे दिखा सकते हैं, वंस के वैल्यू पे 8 है और टेंस के वैल्यू पे 7 है, राइट। तो बेसिकली 7 मल्टीप्लाइड बाय 10 प्लस 8 मल्टीप्लाइड बाय 1, ये एक्सपेंशन है।
इस नंबर का। सिमिलरली अगर हम एक और एग्जांपल लेना चाहें फोर टू थ्री मान लीजिए ये एग्जांपल लेते हैं, तो इसमें अगर हमें इसका एक्सपेंशन पूछा जाता है तो क्या है, वंस, टेंस और हंड्रेड, राइट। तो फोर इंटू हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड चार सौ है, राइट, तो चार हंड्रेड्स होंगे, plus two into ten plus three into one. तो इस तरह से आप किसी नंबर के एक्सपेंशन को आप PLACEVALUE के हिसाब से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और एक और तरीका है इस चीज़ को रिप्रेजेंट करने का, वो है एक टेबल बना के, जिसमें कि आप ये मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, मल्टीप्लाइड बाय टेन और मल्टीप्लाइड बाय वन नहीं लिखते हो, आप एक टेबल बना देते हो जिसमें इन सारे नंबर्स की अपनी अपनी कॉलम्स होती है, आप उसमें आके मेंशन कर देते हो कि कौन सा नंबर है, और उसमें गलतियाँ बहुत कम होती हैं। चलिए उस एग्जाम्पल को देखते हैं। तो ये नंबर एक्सपेंशन का टेबल है। अभी हम देख रहे थे कि कैसे हम सौ से मल्टीप्लाई करके चार बार, पाँच बार और नंबर्स को उनके PLACEVALUE के हिसाब से उस संख्या से मल्टीप्लाई करके हम एक्सपेंड कर रहे थे नंबर्स को। यहाँ पे चलिए हम दूसरा एक एग्जांपल उठाते हैं। जो हम एग्जांपल ले रहे हैं लेटर से वन टू थ्री फोर, ये एक नंबर है और इसको हम एक्सपेंड करना चाह रहे हैं। तो हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि इसमें चार डिजिट्स हैं, right, ones, tens, hundred and thousand. तो हमारी जो नंबर का एक्सपेंशन है वो चौथे वैल्यू से स्टार्ट होगी, which is ones, tens, hundred and thousand से। तो थाउजेंड में क्या है, हमारी पहली संख्या है एक, दूसरी संख्या है दो, तीसरी संख्या है तीन और चौथी संख्या है चार। ये बिल्कुल इस तरीके से लिखने का मतलब बड़ा ही साधारण और सिंपल है कि इसका एग्जैक्टली वही मतलब है, one into one thousand, two into one hundred, three into ten and four into one, right. और इसका एक्सपेंशन आप वर्ड्स में लिख देते हैं, which is one thousand two hundred thirty four. ये इसका एक्सपेंशन है। इस टेबल का बेनिफिट ये है कि आप गलतियां नहीं करोगे। जब भी आप इस ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हो आपसे गलतियां नहीं होंगी। अगर ऐसा टेबल बना हुआ है तो you can quickly go and put the numbers in each and every column by identifying कि कौन सा नंबर कहाँ जाना है। और एक बड़ा ही आसान तरीका है, अगर आपको ऐसे में कभी गलतियाँ नहीं करनी हो तो एक बड़ा ही आसान तरीका है, always start from ones to hundred, कि पहला जो ये, ये सबसे छोटा वंस प्लेस पे जो नंबर है उसको आप सबसे पहले लिखो, उसके बाद उसके बाद वाले नंबर को, और आप भरते जाओ। आपको गिनने की भी ज़रूरत नहीं है कि वो कहाँ तक है, ये ऑटोमेटिकली ये उस कॉलम तक फिल होता चला जाएगा जो इसका सही कॉलम है, और आप गलती करने के कोई चांसेस ही नहीं है, आपको पूरे के पूरे नंबर्स मिल जाएंगे इस केस में। चलिए अब हम अगला टॉपिक देखते हैं। इसी चैप्टर में LARGENUMBERS का भी एक कॉन्सेप्ट है जो हमें कवर कर लेना चाहिए जल्दी से। किसी भी बड़ी संख्या को रिप्रेजेंट करने के लिए अलग-अलग यूनिट्स बने हुए हैं। जैसे अगर एक के बाद एक ज़ीरो हो तो हम उसे टेन कहते हैं, एक के बाद दो ज़ीरो तो हम उसे हंड्रेड कहते हैं, एक के बाद तीन ज़ीरो तो हम उसे थाउजेंड कहते हैं। Ten thousand, lakh, so on and so forth, we keep doing that. ठीक है, वैसे ही अगर मान लीजिए कि एक हज़ार मीटर हो तो हम उसे क्या बोलते हैं? हम उसे वन किलोमीटर बोलते हैं। आपको एक चीज़, एक बात का ध्यान रखना है कि ये हमेशा स्मॉल के होता है, it is not the big K, capital K नहीं होता, स्मॉल के होता है। और K basically represents kilo which is one thousand, it means three zeros. ठीक है, वैसे ही वन थाउजेंड ग्राम्स जो होते हैं वन किलोग्राम होते हैं। लाइक I said कि के का मतलब क्या होता है? के का मतलब तीन ज़ीरो है, तो वन थाउजेंड ग्राम आप तीन ज़ीरो के जगह पे आप एक के लिख देते हैं। और ऐसी अलग-अलग यूनिट हैं जो कि हमेशा यूज़ किए जाते हैं, जैसे, अ, साठ मिनट मिलके एक घंटा हो जाता है, अ, चौबीस घंटे मिलके एक दिन हो जाता है। तो वैसे बहुत सारे यूनिट हैं जो कि हम अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं टू रिप्रेजेंट बिग नंबर्स। बहुत बड़ी बड़ी संख्याओं को आप ऐसे किसी से भी जाके आप ये थोड़ी बोलोगे एक के बाद तीन ज़ीरो, आप बोलोगे एक हज़ार, और इंसान समझ जाते हैं कि अच्छा एक के बाद तीन ज़ीरो हैं। तो वैसे ही इन सारे यूनिट्स को यूज़ किया जाता है। और ये एक टॉपिक है, मैं सोचा कवर कर देते हैं, बुक में भी है और, अ, हालांकि आप सबको पता ही होगा, लेकिन फिर भी interesting to know. Let's move on to next topic. अगला टॉपिक जो हम देखने वाले हैं वो है commas, use of comma in Indian numeration system. Indian numeration system में COMMA को यूज़ किया जाता है तीन संख्याओं को डिनोट करने के लिए, थाउजेंड, लाख एंड करोड़। तो हम कॉमास लगाते हैं और किसी बड़ी संख्या को जब लिखा जाता है, और अगर आपने वर्ड में नहीं लिखा हुआ है कि this is one thousand, two thousand, जो हम अभी एक्सपेंशन का एग्जांपल देख रहे थे, लास्ट कॉलम में हम क्या लिख रहे थे, हम वर्ड में लिख रहे थे two hundred, one thousand, two hundred something, right. तो अगर वैसे नहीं लिखा हुआ है, सिर्फ वन ज़ीरो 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 ऐसे लिखा हुआ है, तो आप कैसे पहचानोगे कि एक थाउजेंड है, लाख है, करोड़ है? क्योंकि अगर बहुत सारे ज़ीरोज़ हैं तो it can be at times confusing, आप कंफ्यूज हो सकते हो, राइट। तो आपको बैठ के गिनना पड़ेगा, okay ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, right to left, and then you will arrive at value कि अच्छा ये करोड़ है, ये क्या है। To simplify that, Indian numeration system have finalised use of commas to simplify reading of numbers. और वर्ल्ड वाइड अलग-अलग स्टैंडर्ड्स यूज़ होते हैं, इंडिया में हम ये स्टैंडर्ड यूज़ करते हैं, थाउजेंड, लैक्स एंड करोड़ को हम COMMA से रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे? आ, कोई भी एक संख्या लिखी जाती है, मान लीजिए मैं वन थाउजेंड लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे ones, tens, hundred and thousand, thousand के ठीक पहले मैंने क्या कहा था, थाउजेंड को रिप्रेजेंट हम COMMA से करते हैं, थाउजेंड के ठीक पहले हम एक COMMA लगा देते हैं, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास छः ज़ीरो हैं, तो हम क्या करेंगे, ones, tens, hundred, thousand, Ten thousand, lakh, ten lakh, right. तो हम पहले थाउजेंड को रिप्रेजेंट करेंगे, थाउजेंड के पहले हम COMMA लगाएंगे, थाउजेंड के पहले हम COMMA यहाँ पे हम लगा देंगे, और सेकंड हम क्या डिनोट करते हैं, लाख को डिनोट करते हैं, राइट। तो हम लाख के पहले हम एक COMMA यहाँ पे लगा देंगे। तो आपका पहला COMMA यहाँ आया, दूसरा COMMA यहाँ आया। और जब भी आप किसी भी संख्या को देख रहे हैं, जब आप दो कॉमास देखते हैं तो आप समझ जाते हैं अच्छा इसकी वैल्यू जो है वो लैक्स में है या टेन लैक्स में है। क्यों? क्योंकि COMMA के बाद अगर एक संख्या है तो लाख में, और COMMA के बाद अगर दूसरी भी संख्या है तो टेन लैक्स में वैल्यू है। वैसे ही अगर ये है, अगर इसको कहा जाए कि ये कितनी संख्या है, आप इसको काउंट करना शुरू करोगे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore, right. तो अब हम थाउजेंड, लाख एंड करोड़ को करते हैं, तो थाउजेंड के पहले पहला COMMA, लाख के पहले दूसरा COMMA और करोड़ के पहले तीसरा COMMA. और जैसे ही हम देखते हैं कि वो तीन COMMA है, हम समझ जाते हैं कि नंबर जो है वो करोड़ में है। और अगर COMMA के बाद एक नंबर है तो सिंगल डिजिट करोड़, मतलब, अ, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ वैसे। और अगर डबल डिजिट है तो दस करोड़, बीस करोड़, बारह, तेरह, टू डिजिट में, और सो ऑन एंड सो फोर्थ। जैसे जैसे संख्याएं बढ़ती जाएंगी आप वैसे वैसे समझते जाओगे कि ये थाउजेंड करोड़ है, हंड्रेड करोड़ है, वट एवर, राइट। तो कॉमास को ऐसे यूज़ किया जाता है हमारे सिस्टम में, इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम। इसे समझना बड़ा ज़रूरी है और, अ, आपको एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं जिसमें आपको पूछा जाएगा कि ये सही तरीके से इंडियन न्यूमरेशन सिस्टम के हिसाब से लिखा हुआ है या नहीं है, तो आपको बताना पड़ेगा। और ये बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर ऐसे साधारण सवाल कोई गलत करेगा तो बड़ा दुख होगा, तो इसे आप समझ लीजिए कैसे होता है। और अगर कोई डाउट है तो मेरे वीडियो के नीचे कमेंट्स में लिख के बताइए, मैं इसे फिर से कवर करने की कोशिश करूँगा। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो अगला टॉपिक जो हम देखने वाले हैं वो estimation and rounding off of numbers. मान लीजिए अगर कोई आपको बोलता है टू सिक्सटी थ्री को राउंड ऑफ करो, तो आप कैसे राउंड ऑफ करेंगे? सिंपल है, आप इसको नियरेस्ट ज़ीरो तक लेके जाएंगे। हमारे जो वंस की प्लेस है इसको आप ले जाके नियरेस्ट ज़ीरो के पास लेके जाएंगे। तो टू सिक्सटी थ्री का नियरेस्ट ज़ीरो क्या है? टू सिक्सटी, राइट। अगर यही संख्या अगर टू सिक्सटी एट होती तो इसका नियरेस्ट ज़ीरो क्या होता? टू सेवेंटी, राइट। इससे दो, तो इसको समझने के लिए क्या करते हैं, हम एक नंबर लाइन बनाते हैं टू सिक्सटी, टू सिक्सटी फाइव और टू सेवेंटी, राइट। इसमें से टू सिक्सटी थ्री कहाँ आएगा? टू सिक्सटी थ्री कहीं यहाँ आएगा, टू सिक्सटी थ्री। अगर आप देख रहे हो तो नियरेस्ट ज़ीरो क्या होगी? टू सिक्सटी होगी, क्योंकि इसकी टू सिक्सटी थ्री की डिस्टेंस टू सिक्सटी से कम है, बशर्ते 270 के मुकाबले, राइट। वैसे ही 268 जो है वो 265 और 270 के बीच में आ रहा है, तो 268 की दूरी जो है 260 से ज़्यादा दूर है और 270 के पास है, इसीलिए 268 का राउंड ऑफ 270 है और 263 का राउंड ऑफ 260 है। ये पहला कॉन्सेप्ट है estimation and rounding off. Estimation basically अगर आपको कुछ भी अगर अनुमान लगाना होता है तो आप एग्जैक्ट फिगर में जा नहीं सकते हैं। कई बार जब आप बड़े नंबर्स में डील कर रहे हैं तो आप ROUNDINGOFF आप नियरेस्ट ज़ीरो पे लेके, अ, अपने नंबर को बताते हैं कि अच्छा ये लगभग 5 किलोमीटर होगी ये जगह या 10 किलोमीटर होगी यहाँ से, राइट। तो आप ऐसे डील करते हैं इसके साथ। अ, दूसरा जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो है बेसिकली 2469। मान लीजिए मुझे इस नंबर को अगर राउंड ऑफ करना है तो क्या होगा, अ, इसका पहला राउंड ऑफ होगा 2470 नियरेस्ट ज़ीरो एट वंस प्लेस। लेकिन अगर आपको कोई बोलता है कि इसको टेंस प्लेस पे राउंड ऑफ करो तो आप कैसे करोगे? सो वंस प्लेस का राउंड ऑफ तो two seven, two four seven zero हो गया, लेकिन टेंस प्लेस का राउंड ऑफ तब आपको 6 वाले इस यूनिट को आप बेसिकली राउंड ऑफ करते हो नियरेस्ट ज़ीरो पे, तो उसका भी आंसर 2470 ही होगा। लेकिन मान लीजिए ये टेंस प्लेस का ROUNDINGOFF हो गया, अगर आपको हंड्रेड्स प्लेस का ROUNDINGOFF बोला जाता है, ठीक है, तो आप कैसे करोगे? अगर आपको 2469 को अगर राउंड ऑफ करना है तो आप इसको कैसे राउंड ऑफ करोगे? तो आपको बेसिकली, अ, दो आंसर्स हो सकते हैं, राइट। आप टू, अ, थ्री डबल ज़ीरो हो सकता है और टू फाइव डबल ज़ीरो भी हो सकता है। क्या आप बता सकते हो इसमें से सही आंसर कौन सा है? अगर आप 100 प्लेस पे राउंड ऑफ करो, आपका ये जवाब गलत है और आपका ये जवाब सही होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको और ऐसे अपडेट्स आते रहें, and that will be an awesome thing. चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। तो अगला जो टॉपिक इस चैप्टर में है वो है यूज़ ऑफ BRACKETS. तो हम पहले देखने वाले हैं solving for BRACKETS. Solving of BRACKETS है क्या और क्यों BRACKETS यूज़ होते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए आपको एक इक्वेशन सॉल्व करना है two plus three multiplied by four plus five. Mathematics में एक रूल है, उसे कहते हैं बॉडमास। ये बेसिकली मीन करता है B for BRACKETS of D for division M for multiplication, A for addition और एस फॉर सब्सट्रैक्शन। और आपको जब ऐसे मिक्स्ड इक्वेशंस मिलते हैं जिसमें कि प्लस भी है, मल्टीप्लाई भी है, सब्सट्रैक्ट भी है, डिवाइड भी है, तो आप किस प्रायोरिटी में प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे ये डिटरमाइन करने के लिए आप बॉडमास का इस्तेमाल करते हैं। आप बेसिकली इस हिसाब आप बाएँ से दाएँ जाते हैं, आप सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, फिर डिवीजन करते हैं, फिर मल्टीप्लिकेशन करते हैं, फिर एडिशन करते हैं, फिर सब्सट्रैक्शन करते हैं। तो ये नियम है और ये क्यों किया जाता है ये अभी हम देखते हैं। चलिए, ये जो एग्जाम्पल मैंने ले रखा है इसको हम दो तरीके से सॉल्व करते हैं। पहला तरीका क्या है, पहले तरीके में हम टू प्लस थ्री को ऐड करते हैं और फोर प्लस फाइव को ऐड करते हैं और उसके बाद हम दोनों नंबर्स के जो एडिशन है उन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, जो कि मल्टीप्लिकेशन। और दूसरा तरीका क्या होगा, हम पहले दोनों बीच के नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे और उसके उन्हें इन दो नंबर से ऐड करेंगे। देखते हैं रिजल्ट क्या आता है। तो पहला क्या था, हम टू प्लस थ्री को ऐड करेंगे, क्या हो गया five multiplied by four plus five nine is equal to forty five. और सेकंड एग्जाम्पल जो आपने कहा था, क्या कहा था कि हम पहले बीच वाले मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करेंगे और उसका फिर हम ऐड करेंगे। तो two plus three into four twelve plus five, ये कितना होगा, ये नाइनटीन होगा, राइट। तो क्लियरली अगर हमारी प्रोसेस बदल जाती है तो हमारे आंसर्स भी बदल जा रहे हैं। तो इन्हीं डाउट्स को सॉल्व करने के लिए बॉडमास का नियम निकाला गया कि पहले आप डिवीजन करोगे, पहले आप ब्रैकेट सॉल्व करोगे, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन और फिर सब्सट्रैक्शन करेंगे, ठीक है। तो बॉडमास रूल के हिसाब से पहला या दूसरा कौन सा एग्जाम्पल सही है, दूसरा वाला एग्जाम्पल सही है, राइट, कि आपने पहले मल्टीप्लाई किया उसके ऐड किया, क्योंकि इस बॉडमास में एम ए के पहले आता है जब आप बाएँ से दाएँ जाते हैं, राइट। लेकिन क्या कभी आपको ऐसी ज़रूरत पड़ सकती है कि आप चाहते हैं कि हम पहले वाले तरीके से सॉल्व करें? आ सकती है, वैसी ज़रूरत भी आ सकती है, और उसको सॉल्व करने, उस चीज़ को अचीव करने के लिए हम BRACKETS का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि BRACKETS की जो प्रायोरिटी है वो डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन सबसे पहले है, तो आप सबसे पहले BRACKETS को सॉल्व करते हैं। तो इसी इक्वेशन को अगर आप चाहोगे कि वो पहले वाले तरीके से, इस वाले तरीके से कोई सॉल्व करे, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप BRACKETS का इस्तेमाल करेंगे। और इस इक्वेशन को कैसे लिखेंगे, two plus three within bracket multiplied by four plus five within bracket. और जैसे ही आप ये करते हैं, आपको पहले इस इक्वेशन को ब्रैकेट के लिए सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, two plus three five multiplied by four plus five is nine.
आंसर 45। सो बड़ा सीधा सा चीज़ है, आप ब्रैकेट को इस तरीके से सॉल्व करते हैं। पहले ब्रैकेट के अंदर के नंबर्स को सॉल्व करके एक सबसे इंडिविजुअल नंबर तक लेके आते हैं और उसके फिर आप ब्रैकेट को हटा के फिर आप बाहर के ऑपरेशंस को कंप्लीट करते हैं। जो अगली टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो एक्सपेंशन ऑफ ब्रैकेट है। तो एक्सपेंशन ऑफ ब्रैकेट क्या है? अब मान लीजिए कि टू प्लस थ्री प्लस फोर है विद इन ब्रैकेट और बाहर फाइव लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है? अगर आपको कोई बोले इसे एक्सपेंड करने के लिए तो कैसे एक्सपेंड करोगे आप? बेसिकली क्या करोगे, आप इंश्योर करोगे कि फाइव पहले टू से मल्टीप्लाई हो, फिर फाइव थ्री से मल्टीप्लाई हो, फिर फाइव फोर से मल्टीप्लाई हो, राइट। ब्रैकेट का मतलब है मल्टीप्लिकेशन। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? Five multiplied by two plus five multiplied by three plus five multiplied by four. जवाब क्या होगा? Five into two ten plus fifteen plus twenty forty five. तो ये आपका जवाब है, बड़ा सिंपल सा है। बस यही एक्सपेंशन ऑफ ब्रैकेट क्या है, ब्रैकेट के अंदर जितनी भी संख्याएं हैं वो ब्रैकेट वाले ब्रैकेट के बाहर वाले जो एडजॉइनिंग संख्या है, बीच में प्लस नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखिए, प्लस नहीं होना चाहिए, कुछ भी नहीं होना चाहिए, राइट। उसके साथ आप उसे मल्टीप्लाई कर दोगे और ये एक्सपेंशन आप इस हिसाब से लिख दोगे। आप इसी प्रिंसिपल को आप लगातार यूज़ करते जाइए, चाहे जितनी भी बड़ी संख्या हो, चाहे जितनी भी ब्रैकेट हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप उसे इसी तरीके से सॉल्व करते हैं। BRACKETS में आप उसे इसी तरीके से सॉल्व करते हैं। BRACKETS में भी कुछ प्रकार के ब्रैकेट हैं। सबसे बड़ा ब्रैकेट जो होता है, जो आप सबसे अंत में सॉल्व करते हैं, वो उसे लार्ज BRACKETS कहते हैं। उसके बाद कर्ली BRACKETS होते हैं, जिन्हें आप सुंदर सा कर्वी BRACKETS देखते हैं। और सबसे छोटे ब्रैकेट जो होते हैं, जो नॉर्मली हर जगह देखते हैं, जो कि हमारे इक्वेशन में भी सॉल्व है। इसमें भी जब आप सॉल्व कर रहे हैं ब्रैकेट, तो आप सबसे पहले सबसे अंदर वाला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, फिर आप कर्ली ब्रेसेस या कर्ली BRACKETS सॉल्व करेंगे और उसके बाद फिर आप बड़े BRACKETS को सॉल्व करने जाएंगे। तो ये सिंपल सा लॉजिक है, इसको आप इम्प्लीमेंट करते रहेंगे, आपके जवाब अपने आप आते रहेंगे। चलिए अब अगला टॉपिक देखते हैं। सो, अगला टॉपिक जो हम देखने वाले हैं वो है ROMANNUMERALS. और ये बड़ा ही साधारण और बड़ा ही सिंपल सा तरीका है नंबर्स को रिप्रेजेंट करने का, जो कि जनरली यूज़ नहीं होता है क्योंकि जब हम इस तरीके को यूज़ करते हैं ये बहुत ही इंट्यूटिव नहीं है, ये संख्याएँ, बड़ी संख्याओं को लिखने में बड़ी तकलीफ़ होती है। तो इसको जनरली राइटअप्स में आप लेखों में देखेंगे, प्रश्नों में देखेंगे कि ROMANNUMERALS यूज़ हो रहे हैं। जो बड़े आई वी एक्स इस किस्म के नंबर्स दिखाई पड़ते हैं वो जनरली मैथमेटिकल वर्ल्ड में बहुत कम यूज़ होते हैं। ये सिर्फ लिटरेचर या फिर राइटअप्स को लेके ही इस्तेमाल किए जाते हैं एडिटिंग में। तो उन्हें जल्दी से सीख और समझ लेते हैं क्योंकि बड़ा साधारण सा चीज़ है। अगर आप इसे याद कर लेते हो तो श्योर शॉर्ट नंबर है, जब भी, भी ऐसे सवाल आते हैं आप बड़ी आसानी से इसे सॉल्व कर सकेंगे, राइट। तो पहली कुछ चीज़ें जो हमें ध्यान रखनी है ROMANNUMERALS सीखने के बारे में, उनके जो एंकर नंबर्स हैं हमें उन्हें जानना और याद कर लेना है, बिल्कुल बाय हार्ट कर लेना है। अगर आप इन एंकर नंबर्स को समझ गए तो आप किस कितनी बड़े रोम, ROMANNUMERAL को बड़ी आसानी से पहचान सकते हैं और लिख सकते हैं और जवाब बड़ी आसानी से दे सकते हैं। तो इनके एंकर नंबर क्या है, चलिए देखते हैं। इनके एंकर नंबर हैं one, five, ten, hundred, five hundred और थाउजेंड, राइट। ये इनके एंकर नंबर है। इनका इसका मतलब क्या है मैं अभी बताता हूँ आपको। तो एंकर नंबर का इस्तेमाल उनसे बड़े नंबर या छोटे नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। अगर आप एक एंकर नंबर जानते हैं तो आप बड़े आसानी से उनके छोटे नंबर्स को पहचान सकते हैं या बड़े नंबर्स को ही पहचान सकते हैं। जैसे one is the anchor number, तो टू क्या है, आप वन को अगर आप दो बार रिपीट कर देते हैं तो टू बन जाता है। अगर थ्री लिखना है तो आप बेसिकली वन को तीन बार रिपीट कर देते हैं तो थ्री बन जाता है। पर अगर आपको फोर लिखना है तो वो क्या है, वो आपके नियरेस्ट एंकर नंबर के, सेकंड एंकर नंबर के पास है। तो आप उसे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, आप उसे फाइव से एक कम संख्या की तरह रिप्रेजेंट करेंगे। तो आप बेसिक तो आप फोर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, आप फोर को वन बिफोर फाइव लिखेंगे, बेसिकली डिनोट करने के लिए कि फोर जो है वो फाइव से एक वैल्यू कम है, तो आई फाइव के पहले। वैसे ही जैसे टू में हमने कैसे किया, टू में हमने आई एक और आई को वन के बाद लगाया, थ्री को डिनोट करने के लिए दो आईज को एक के बाद लगाया। वैसे ही सिक्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम फाइव का एंकर लिखेंगे वी और उसका एक आई डाल देंगे। बेसिकली ये डिनोट करता है five plus one is equal to six. Similarly seven को आप कैसे लिखेंगे, सेवन we और दो आईज, ये सेवन हो गया। एट वी और तीन आईज हो गए, five plus three is equal to eight, simple, right. Nine को आप कैसे यूज़ करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे, अब टेन एंकर वहाँ पे प्रेजेंट है तो आपको टेन एंकर से एक कम दिखाना है, तो आप बेसिकली I लिखेंगे और उसके बाद टेन लिखेंगे, विच इज़ एक्स, राइट। तो I X is basically nine. Ten क्या है, एक्स। इलेवन को आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एक्स के बाद एक आई। ट्वेल्व को कैसे, एक्स के बाद दो आई। थर्टीन को कैसे लिखेंगे, एक्स के बाद तीन आई।
आप 14 कैसे लिखेंगे? 14 को आप 10 और 4 का कॉम्बिनेशन से लिखेंगे, which is X I and V, वो आपको 14 होगा। 15 क्या होगा? एक्स एंड वी। फिर आप 20 कैसे लिखेंगे? 20 सिंपल है, आपका एंकर नंबर 10 है तो 10 का डबल 20 है तो आप दो बार 10 लिख दोगे। अब 30 कैसे लिखोगे? आप तीन बार एक्स लिख दोगे। आप 40 कैसे लिखोगे? आपका एक और एंकर नंबर है 50 विच इज़ एल। आप 40 कैसे रिप्रेजेंट करोगे? आप 40 को 10 लेस देन 50 की तरह रिप्रेजेंट करोगे तो क्या लिखोगे आप? आप बेसिकली 10 लेस देन 50 मतलब 10 आप एल के पहले लिखोगे तो आप डिनोट करोगे आप वो 10 कम है 50 से। सिमिलरली 50 इज़ एल, वो अगेन एक एंकर नंबर है। आपको 60 लिखना है तो क्या लिखोगे? एल एक्स। आप 70 लिखना होगा तो एल डबल एक्स, 80 लिखना होगा तो एल ट्रिपल एक्स, राइट। और अगर 90 लिखना हो तो आपको फिर एंकर नंबर 100 है सी, तो आपको 10 लेस देन 100 है तो X C, 100 is represented as C. और आप हमेशा ये याद रखोगे 500 इज रिप्रेजेंटेड एज डी और 1000 इज रिप्रेजेंटेड एज एम। और जो भी अभी हमने यहाँ पे डिस्कस किया आप उसी को रिपीट करते रहोगे तो आप किसी भी बड़े नंबर को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। और ROMANNUMERALS में आप किसी भी टाइप का कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हो किसी एक नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए, ये बड़े ही आसानी से आप कर सकते हो। ये तो, अ, इसके साथ ही ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। Hope you enjoyed learning and let's catch up in the next one. Next video में हम होल नंबर्स का चैप्टर कवर करेंगे और होल नंबर्स के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।